नमस्ते सात्यों आप सभी का स्वागत है सत्यों मैं विनो से रोगा माद्यमिक सिक्सामी भाग में हिंदी वाक्षा की तोर पर जुन जुले में अपनी सेवा दे रहा हूं और आज हमें एक विसे प्रबात करने के लिए आपकी समुख सुपस्तित हैं कत्सा रहे कि वारवी व पिप्र का प्रसनवार्षी लेशन करेंगे कहने को हम यह कह सकते हैं कि हम ब्लू प्रेंट के विसे में जानेंके प्लू प्रींट के विसे में जानने के वसका आपका प्रसंपत्र बहुत ही अच्छा जाएगा इस बात कि मैं गारंटी दे सकता हूँ हम ये वीडियो जो है ये सभी के लिए आवस्य के है सभी को देखना चाहिए और मेरा आप से भी नमर आगरे रहेगा कि यदि आपने पहले की वीडियो देखे हैं या नहीं देखें आ वीडियो को पूरा देखना सुनिश्चित करें हम जानते हैं कि हिंदी साहित्य में हमारे कुल मिलाकर 45 पॉइंट्स दें एक तो है जैसे हम यहां मत पूरा सा अलग लिखूं तक हम करते चलेंगे पूरा बोर्ण हमें काम में लेना है एक तो हमारे अंतरा नाम पुस्तक चल एक है अभिवेति अब्हुरि मध्यम इसके बाद में है काव्यांग वीवेचन जिसमें हमें कावे बूने कावे दो सी अलंकार और चंद इत्रदी पढ़ने हैं और इनके भी यह दिदेखे दें तो अंतरा भी दो नंबर का भाग है मतलु घयारवी में है एक दंबर और दो तो महत्तों बुण है इसके साथ ही जैसे एपठित दग्दांस और पध्दांस तो एपठित बोध हमें पढ़ना है और एपठित के बाद में एक हमें निबंद के विशे में जानना है एक निबंद भी हमसे लिखोया जाएगा अलग अलगे आपका इस बोड परिक्षा का प् वह कितना रहेगा पुल्णांक आपका असी अंक का रहेगा अर्था अर्थे अस बीस अंक यहां से इस विद्दाले से जाने है और असी अंक कहां से आपको बोड के प्रस्ण पत्र के माद्दम से लेकर आने है जो की दो घंटे 45 मिनट में आपको करने है अब एक नई बात है कि आपको कुल 21 प्रसन मिलेंगे प्रसन कितने है 21 क्रमांग के कि हिसाब से 21 प्रसन है लेकिन इन 21 प्रसनों में कुल 48 सवाल आप से पुछी रहेंगे कितने सवाल पुछी दने है 21 में जैसे पहला प्रसन है उसमें से 30 प्रसन पूछी लिए एक के छह बना दिए वन टू त्री फोर तो इस प्रकार से 21 प्रसन होंगे लेकिन हम यह मांग सकते हैं कि 48 प्रसन है और हमें उन 48 प्रसनों में से कि जवाब देते देते असी अंक तक का इसको न हमें पूरा करना है देखते हैं कि किन कि में क्या क्या मामला है तो अन्तरा है आपकी उस अंतरा का अंक भार है 32 अंतरा का अंक भार कितना है 32 अंत्राल है 12 है अभिवेक्ति और मात्य में 10 अंक का उसके बार में काव्यांग परिचे जो है वह आठ अंक का है ए पटित बोध 12 है अंक का है और निबंध है वह जोड़ करेंगे दो दो चार आठ और चार बारे है तेरे 14 चोड़े और 6 बीस कि हसिल दो दो और तीन 5 छे और एक साथ और एक त्याठ आठ आप मान सकते हैं कि हमारा प्रसुल बत्र की इन खंडों में विभक्त होगा सबसे ज़्यादा जो भार दिया गया है सबसे ज़्यादा तो वेटेज है सबसे ज्यादा मैत्वल दिया गय है और उसमें से गत्द्य और फद्य कंट हैं काविताइय और काहानिया लेक इत्यर दी अब देखें, इसे अपने बात करें, पूरे प्रस्ण पत्र को चार खंडों में विभक्त कर रखा है, कितने खंडों में? चार खंडों में, अब पहला देखते हैं हमें, खंड A, सबसे पहले हम बात करेंगे, खंड A की, और यह A नाम का जो खंड है, उसका अंक भार है, 30 अं अंक का होगा, इसमें क्या-क्या चीजे पूछ जाएंगे, एक ही प्रस्ण है, उसमें क्या है, सबसे पहले होगा, A पठीती, A पठीती गद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् चलते हैं यहां उसके बाद में एक पध्यान्स हो जाएगा मतलब यह तो कवीता होगी एक कहानी एक लेख इसका हिस्टा होगा और एक कवीता होगे जाएगी इसमें भी एक एक अंक के यहाम लpoke ताकि थोड़ साएगे चाहिए अनक के छै प्रसंटों विवाजान्स की एक चैसे बाद में 2 नंबर का प्रसंट उसके बाद में अ अगे चलते हैं जैसे दूसरे प्रसंद में होगी ए रिक्तिस्थान और रिक्तिस्थान कि जो है रिक्तिस्थान की पूर्थी करनी है और यह कहां से पूछा जाएगा यह काव्यांग विवेचन से अब आप यहां देख सकते हैं कितना है बार हो गया बार है हो गया आगे चलते हैं अलग अलग पूरे एक एक इनका इकाईयों का और और पता करते चलते हैं इसमें हमसे क्या क्या चीज़ें पूछी जानी है रिक्तिस्थान वाले में इसमें हमसे छंद के विशें में अलंकार के विशें में कवेगून के विशें में कवेगूने वे दूश है इन चारों चीज़ों के विशें में पूछह जायेगा और इन्में से रिक्तिस्थान के ही प्रसन हैंगे अ बाद ये करते हैं कि कवेअग विवेचन के आठ प्रसन आने हैं लेकिन यहाँपर कितने प्रसन में पूछ हिजा रहे हैं चैनल तो यहां भी एक गोणा छै यह चैनल पूछ लीए कि उसके बाद में बात अती है उसके बाद में बात अती है तीन नमर के प्रसंटा और तीन elegante कर इसमें पूल विला कर एक एक कंग के बारहए प्रसन हो एक कितुना घुए आ हाँ चज़रहो और 168 टेश यह प्रसट रहे हैं इस कि यह बारहा अंक कि आप कहा हैं एंग तो दो अंक तो आएंगे दो प्रसंतों होंगे काव्यांग विवेचन से दो प्रसंतों कहां से आने हैं काव्यांग विवेचन से अब देखिएगा आप 6 काव्यांग विवेचन से यह आगे और 2 यह होगे तो काव्यांग विवेचन दा 8 अंक का कोटा पूरा हो गया होई 6% पहां से आने हैं अभीवेक्ति ऑउरे मध्यम की किताब से यहां से कितने प्रसन नाम की किताब से यहां से से होंगी दो तो पत्द्य खंड से दो गद्य खंड से तो कुल मिला करें दो और छे आठ और और चारे बारे आपने यहां देखा कि अतिलह गद्रात्म कि प्रसण जो है वह कितने नंबर क्याने हैं 12 यहां हो गई यह खंड ए आपका यहां पर पूरा हो जाते हैं कितना कहां हो गया यहां तक के खंड ए की प्रसंद हो गई अब हम चलते हैं अभी हम बात करेंगे खंड बे की कि बे में क्या होगा खंड बे और बे का अंक भार जो है वह रहेगा चोवीज अंक अलग अलग चार्व चोथा और पांच वा यह दो प्रसंद अभीवेक्ति और मध्यम यह कहां से अभीवेक्ति और मध्यम से पूछे जाने और यहां अंक भार कितना है दो अंक है और आप देख सकते चार और पांच एक साथ रिख दिया तो दो गुड़ा दो कर दो तो चार अंक है अब देखीगा अभीवेक्ति और मध्यम से कितने अंक के प्रसंद पूछे जाएंगे मतलब आप यह समझ सकते हैं मान सकते हैं कि कैसे बनती है कवीता नाटक लिखने का व्याकरन और कहानी वाला जो छह साथ और आठ का पाट है उनमें से तो प्रसंद यहां से पूछ जाएंगे अब यह लगुत्रात में प्रसंद क्योंकि वहां पर आपको एक-एक क्यों पंट यहां से पूछे तने तो 2-2 अंक्रे की 2 lump यहां हो गये लागए पर 4 प्रसंद 4 हो गया तो अभीष्थी ₴ 4 6 और 4 दस तो अभ्यवेक्ति वाध्यम का Conte भी हमें पुरा कर चुकि हैं अब इस कि वह राशात में तो वहाँ जैसे board में इसमें ने दिया है कि मीडिया की भासा में beat का क्यातात्त पर यह है, सामन्य लेखन का कौमसा नियम सर्व है मन्य नियम विसेश लेखन पर भी लगू होता है या विसेश लेखन के विभिन क्षत्रों के कि नहीं चार क्षत्रों के नाम लिखिए प्रसन ही पुछ जाएंगे बड़े प्रसन वहां नहीं आने इन सब पाठों के वीडियो ज्यादा तरके बन चुके हैं और एक तो नाटक और कहानी वाले इसे से जो एक और एक या दो दिन में बना कर लगा दिये जाएंगा वहां से देख सकते हैं उसके बाद में यह चार औ और ही साथ का प्रसन च्छटा और सात्वा प्रसन जो है वह अंतरा के अंतरा के गद्धे एंड पद्धे मतलब एक गद्धे से होगा और एक पद्धे से होगा और इसका अंग भाल भी कितना है दो गुणा दो ब्रावर चार क्योंकि दो आंके का छे नंबर का दो का ही साथ प्रसन है यह महतोबुन क्यों है बताते हैं यहां पर अंतरा के अंतरा के पद्धेखंड से किसी कवी का साहितिक परीचे पुछ देगा यहां बच्कों देखनी वाली बात यह कि आपको विकल्प मिलेगा चाहित अब ऑप्रसन हो इस प्रकार से होगा यहां पहला है जैसे जशंक्र प्रसाड तो Christianityと या अज्ये का साहितिक परीचे दीजिए या लिखिए यहां आम बात ये करते हैं कि वहां आमें ओप्सन जहां मिलता है वहां अथ्वा लिखा होता है वहां अथ्वा और उसके बाद विज़ा से यहां लिख दिया हुने केदागदाद सिंग लेकिर यहां पर एक ही नाव होता है यहां आपने को प्रसंद करता ने या पेपर में एक ही साध दो विकल्प दे दी या तो आप जैसंगर प्रसाद के विशे में लिखें या कवी अज्जे के मैंने देखा एक वूंड उसके बारे में रिकी आप दोनों में से किसी एक का चैन कर सकते हैं इसलिए आठ नमर का दो प्रसन है उसमें आपको विकल्प मिलेगा यह साहितिक परिचे होगा यह अंतरा से होगा पद्धे खंड से होगा और किसी कवी का साहि इसलिए अनतरा प्रसन हे और दो दो सब्सक्रापर प्रसन कि अनत्रा के गद्य घंड से किसी लेखक का साहित्यक परिचे किया देगां हлось साहित्यक परिचे परिचे यहां भी विकल्प मिलेगा और मंता कालिया या यह मैं इसी बोर्ड के द्वारा जो प्रसन पत्तर जारी किया गया है उसी से प्रसन लिख रहा हूँ ममता कालिया या निर्मल वर्मा का साहितिक परिचे या साहितिक परिचे दीजिए या साहितिक परिचे लिखिए अब यहां देखे आपको आपके सामने option है या आप निर्मल वर्मा का लिख सकते हैं या आपके ममता कालिया के लिख सकते हैं दोनों में से कोई एक तो अलग यहां अथ्वा ने लिखा होकर सिर्फ एक सब्द बीच में डाल देगा या और यह ग्यारवेर अंक पर यह ग्यारवेर नंबर का प्रसन होगा जिसमें आपके पास इस बात की छूट होगी कि आप दो में से किसी एक वेक्ति का जीवन परिचे वहा निखे सकते हैं अब आगे चलते हैं 12 में 15 biking की परशन होगे चार व्हुंस कहा कहां से होंगे यह अंत्राल से होंगे अंतराल के तीन पाट अबारे समिल है और कुन-कुन से पाट समिल है वो एक तो सूर्दास की जोबडी एक आरोहन ये दो तो अपने अर्दवार सिख परिक्षादत पड़ी लिये होंगे और एक है प्रभास दोसी का अपना मालवा खाऊ उजड़ू सब्भेता में अपना माल और दो से पूछाज़न है और यह दो दो नम्बर के चार फरसन हो इसका कोटा नहीं हुआ कि यह घंड़ इंपका यह complete होता है और खंड बे को हम यहां पर ज़से लोग कर देते हैं गवर के लिए, यह आपका दो अंक का प्रसन, और यह भी दो अंक का है, यह आठ अंक के आ गए आपके यहां से, ज़से हम देखें कि अंतरा में से कितने नंबर के प्रसन आ गए, तो अंतरा में से चार प्रसन यहां अंत कूलिन लागर केतने नंबर ने है बतीसों और इन बतीस कांसी क्या है दो अलग अलग अगों में 16 रहतों होंगे गद्दे और 16 ही लुगे पत्दे अर्थार्द को पूरी किता आपको दो में भी भफ्ञति किया गया है दोनों को समाने महिरत दी आगा आप चलते हमें खंड सहे क्या रहेगा अच्छे नंबर आप लेकर रहेंगे और आपके समझ बढ़ेगी बात नंबर की है नहीं नंबर कितने नहीं लेकिन आप ने समझ ली चीज़ को तो नंबर लाने से भी कोई नहीं रोग सकता और आप एक अच्छे नागरी किस देश को देंगे या देश के लिए एक अच्छे नागरी का तयार हो जाएंगे आप अब चलते हैं अब देखते हैं खंड सेग में जैदी देखा जाए तो कुल मिलाकर द तिने अंक्यके हैं दस अंक्यके हैं हमने यहां देखो एक दो तीन फिर चार बांच छह साथ आठ नो दस ग्यारे बारह तेरह चोदर बंद रहे यहां तक आगे अब यहां बात करते हैं शोल में नंबर के प्रसंद की जो की जो की अंत्रा के गद्य घंड से होगा निबंध अंत्री के विकल्प का आर्थ समझी गए होंगे आप कि यहां पर आपको एक प्रसंद होगा और उसकी यहां दिच्चे लिखा हुआ अथ्वा और उसके बाद दूसरा प्रसंद होगा अब आपके सामने दो रास्ते हैं आप जो मर्जी वह हैं प्रसने अपने उत्र पुस्तेह में कर सकते हैं उसका उत्रे दे सकते हैं तो सोलव नमर का प्रसंद तो कहां से हो गया हिंदि साइते की मुख्य पुस्तक अंत्रा के गद्य खंड से निबंद दात्म 6 रहेगा और इसमें दो न मतल हिंदी साहिते के गद्य साथ बाठ है कि अब रहेगा और यह फृ न जो है तीन अंक है कि आंतरा फद्येकरन और यह भी नि अतमक है कि कसंग अनक है और इसमें दित रहेगा या इसके सबस्हों मिलेगा कि यह पर देखंड और यह भी निबंध आत्मक रहे तीन इसका अंकभार और इसमें भी विकल्पे उपस्तित रहेगा या विकल्पे मिलेगा विकल्प मिलेगा इसका आर्थ है मान सकते हैं कि अठ्ववाला प्रसंद है दो मिलेंगे आपको कोई एक करना है अब बात करते हैं 18 नंबर के प्रसंद की 18 नंबर का प्रसंद जो है वह अंतराल भाग 2 से बिया जाएगा और इसमें भी यह भी किस स्रेणी का प्रसन होगा यह निबंधात्मग स्रेणी का प्रसन होगा और इसमें आपको अथ्वा वाला है या आंतरी की विकल्प आंतरी की विकल्प भी आपको मिलेगा इसका अंगभार चार रहेगा आप यहां देख सके हैं कि हमने खंड से का प्रसन है कितरें का तीन का पद्य घंड सेग आ गया तीन का और अंत्राल का निभंद आत्मत प्रसन हो गया तीन पाटों से सूरदास की जोपड़ी आरोहण संजीव का और प्रभास दोसी का अपना मलवा खाऊ उससे चार अंके के प्रसन पूछ लिए गए खंड से का आंग भार भी कोटा पूरा हो गया अब हम देखते अंत्राल को आप यहां पर देखेंगे यह चार प्रसन जो है वो अंत्राल से ल कोटा भी पूरा हो गया है अब बात करते हैं हमें खंड दे की हमें खंड दे की बात करते हैं यह कितने नंबर का है यह 16 है उंक का है इतने उंक है इसका इसका उंक वार कितना है 16 है उंक के इसमें क्या रहेगा 19 प्रसंद जो है वह अंतरा के अंतरा के पद्दे घंड से एक व्याख्या पूचि जाएगी क्या होगी एक सब्सक्राइब और लिपने इसके साथ है प्रसंद व्याख्या पूचि जाएगी और यह क्यों स उसका अंक भार इस प्रकार से है एक प्लस चार ब्राबर पांच अरदार दे प्रसंद क्याति आपने लिखे तो एक और मुझे पूरी उमीद है कि यह पांचों अंक आपके ही होंगे बात करते हैं यहां में क्या रहेगा यहां आपको विकल्प मिलेगा अर्दार थे दो अलग-अलग कविताओं से मैंने देखा एक बूंत से आ गया देव सिना की गीत से आ गया कार्नेलिया की गीत से आ गया ब अवीयो के दुबरा रची तो कविताओं मेंसे दो ओप्स और आपके समण रोंगे दोनों मेंने कोई एक करना है यह रहेगा वी इस नंबर का समया यह अंत्रा से ही है लेकिन यह है गध्यें घंड से यह हैं यह से प्रसंग व्यक्र जाहें है से प्रसंग वेख्या है इसका अंक भार भी एक प्लस पांच चार बराबरे पांच रहेगा और यहां पर भी आपके शमक्षे विकल्प उपस्तित रहेगा आप जो मर्जी वो कर सकते हैं अब आता है 21 प्रसंग में आपको निबंद लिखना है उस निबंद का अंक भार 6 होगा और आपके शामने पांच विकल्प होंगे कितिने विकल्प हैं? पांच विकल्प हैं, पांच मैं से पांच टोपिक दियो होंगे आपके सामने यूँज़ और अवे सदय ये और इन फांचों में से कोई एक पर आपको कम से कम, और अधिकतम चार सो अंकों में एक निपंद लिखना है जो कि आपका मौलिक लेखन होगा आपकी रचनात्म का भीवेक्टी होगी तो यह छेंग का है इसका कोटा भी पूरा अब चलते हैं अंतरा की कोटे की तरफ अंतरा का कोटा देखा हमने तो चार अंक सबसे पहले यहां चार उसके बाद में चार और चार आठ आठ और दो दस से दस दो बारे बारे दो चोदे है चोदे और दो सोलह शोलह और तीने उननीश और तीने बाइस अब बाइस और पाँचे 27 27 और पाँचे 32 कुल बिला करें 32 अंक का जो पूटा है वह भी पूरा हो गया है कहां अंतरा का यह दि आपने इस प्रकार से तयारी की है इस हिसाब से आप तयारी करेंगे कि हमें क्या देखना है हमें अभि इवेक्ति और मध्यम से दस नंबर के प्रसंत तयार करने हैं जिसमें चहन तीन वाठभों में से सएक एक नंबर के प्रसंत तयार करने हैं और विशस ल thought यूंत मत्तिन अभावान नमर के यह प्रसंद कभी नहीं आएंगे वहां यही प्रसंदों में उनसे एक सब्द से लेकर एक पैंक्ती तक में जिसका जवाबें दिया आ आपने पूरा वीडियो देखा है तो आपका हरी रहूंगा और मैं समझतों क्योंकि हमारा लक्से सिर्फ बच्चों का फाइदा ही है बच्चों की हित में हम काम करें यह हमारे लिए बहुत ही महत्तों पूर्चीदे यदि आप पर निजी रूप से संपर करना चाहें और किसी प्रकार के हिंदी साहते और हिंदी अनिवागे में किसी प्रकार की समस्या का आप सामना कर रहे हैं आप कुछ जानना चाहते हैं कुछ संकाय हमन में जिनको आप दोर करना चाहते हैं तो यह नंबर हैं आप इस नंबर पर वाट्साप टेलिग्राम या कॉल की जरिए संपर क कर सकते हैं अगले वीडियो में अच्छा एक और बता दें कि इसका यह जो प्रसंपत्र जारी किया गया था इस पूरे प्रसंपत्र का हल जो है वह है आरे इसी चैनल पर लगा वह है उसका लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जारी कर दिया जाएका आप वहां से देख कर दो कि गहां से अगया जारी कि जाएका वहां से लिए।